साथियों नमस्कार, मैं Onkar Goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम RPSC 1st grade की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो कार्य अभी प्रारंभ हुआ है, हाल ही में रिजल्ट आने के बाद में तीन विषयों के शुरू हो गए हैं, इसकी डेट आ गई है और लगातार दूसरे विषयों की भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आने की संभावना है। इसी क्रम में हमने एक प्रयास किया है, आपके जो शंकाएं हैं, प्रश्न हैं, उनका जवाब देने का यह एक मंच है, वो उचित लगा और आपके जो समाधान करने का प्रयास कर रहा हूँ। इसी क्रम में जो पहला प्रश्न है वो है कि सर मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट फॉर्म भरने से पहले नॉन क्रीमीलेयर था, अभी न्यू वाला क्रीमीलेयर में बना हुआ बना है, तो मुझे क्या करना चाहिए? अब आपको करना कुछ नहीं है, आपकी ये काउंसलिंग या कहीं की जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो हो जाएगी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में ज्वाइनिंग के समय आपको नॉन क्रीमीलेयर का दिया देना होगा ओबीसी का सर्टिफिकेट, जो कि आपके पास है नहीं, इसलिए बड़ा संशय है। और क्रीमीलेयर हो सकता है आपको जो क्रीमीलेयर का सर्टिफिकेट है वो आपके पिताजी की कृषि की आय और वेतन की आय से बना हो, तो ये दोनों है वो इनसे कितने भी आय हो लेकिन वो मानी नहीं जाती है। तो इसके अलावा यदि इनकी आपके पिताजी की आय थी तो आप क्रीम क्रीमीलेयर में आ गए होंगे। तो अब आप का जो समाधान है वो कोर्ट के माध्यम से हो सकता है। अगला प्रश्न है, सर मेरा ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर का सर्टिफिकेट ये वही सेम है 2019 का था और पुराना अपलोड करना है या 2023 का? अभी तो आपको पुराना ही अपलोड करना है। अगला प्रश्न है इन्हीं का है, सर मैंने फॉर्म में ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर भरा है लेकिन अभी सर्टिफिकेट ओबीसी क्रीमीलेयर में बन रहा है, तो मुझे ऑटोमेटिकली जनरल में डाल देंगे क्या? बिल्कुल, यदि आप सर्टिफिकेट नहीं लगाती हैं तो आपको जनरल में काउंट कर लिया जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको कैटेगरी का संशोधन करवाना चाहिए था। अगला प्रश्न है, सर मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट 10 नवंबर 2021 का बना हुआ है और 1st grade के फॉर्म फिल होने 5 मई को शुरू हो गए थे, लेकिन मैंने फॉर्म 19 मई को फिल किया था, तो मुझे किसी एफिडेविट लगाने की ज़रूरत है या नहीं? Sir please reply. दोबारा रेवेन्यू, रेवेन्यू करवा लिया है मैंने उस ओबीसी सर्टिफिकेट को, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पुराना वाला सर्टिफिकेट है वो लगा दीजिए, जिसकी जो वैलिडिटी है वो एक साल थी। ये 10 नवंबर को आपका बना है और लगभग 4 या 5 जून लास्ट डेट थी इसकी भरने की। आप इसे पुराने वाले सर्टिफिकेट को अपलोड कीजिए। अगला प्रश्न है, sir MBC caste certificate form fill करते टाइम 6 मंथ ओल्ड होना चाहिए था, बट मेरा अंडर 3 इयर्स ओल्ड था, वैसे न्यू कास्ट सर्टिफिकेट जनवरी तेईस का है, अब क्या करें सर, प्लीज़ रिप्लाई। आप ऐसा कीजिए, पुराना जो आपका एमबीसी का सर्टिफिकेट है वो भी लगा लीजिए और साथ में एक एफिडेविट लगा लीजिए कि मैं उस समय भी योग्य था। और यदि आपने नया बना लिया है तो आप जहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है वहाँ पर तीनों ही अपलोड कर लें। पुराना वाला बीच में एफिडेविट लगा लें कि मैं फॉर्म भरने की अंतिम तारीख को भी योग्य था, एमबीसी में ही आता था, और अभी नया वाला, तो वेरी क्लियर हो जाएगा कि वे अभी भी आप एमबीसी में हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, सर मेरा एमबीसी सर्टिफिकेट जनवरी बाईस का है, इससे काम चले आएगा, चल जाएगा? बिल्कुल चल जाएगा, आप इसको लगा लीजिए। अगला प्रश्न है, कास्ट सर्टिफिकेट ग्यारह नवंबर इक्कीस को बना था और मैंने फॉर्म तेरह मई को सबमिट कराया है, तो लगाए तो मुझे शपथ पत्र लगाना है पड़ेगा क्या? अब नवंबर इक्कीस का है और आपका जो वैलिडिटी है वो एक साल की होती है, तो फिर इस हिसाब से आपको एफिडेविट की कोई ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न है, मगर आपका धन्यवाद, आपको बहुत अच्छा लगा गुरुदेव। तो ये मेरा प्रयास रहता है कि आपके जो कमेंट है उनके जो मैं जवाब दूं जैसे ही समय मिलता है। अगला प्रश्न है मनीषा सोनी का, लिए लिखते हैं कि सर मेरे पास जाति प्रमाण पत्र फॉर्म की लास्ट डेट से पहले का भी है और बाद का भी है, तो कौन सा लगाएँ? आपको तो पहले वाला लगाना है जो आपकी फॉर्म भरने की एक साल से पहले तक का बना हुआ होना चाहिए, यानी कि चार जून बाईस को लास्ट तारीख थी, आपका उससे चार जून इक्कीस के बाद का होना चाहिए। फादर और मदर के नेम में थोड़ा करेक्शन है तो क्या करें? आप एफिडेविट लगा लीजिए कि ये जो आपकी अलग जो मार्कशीट है उनमें अलग अलग नाम है, ये सारे ये जो नाम है वो सेम ही है, ये माताजी का नाम ये है और ये पिताजी का नाम ये है और ये दोनों एक ही है। इस तरह का जो एफिडेविट है आपको लगाना पड़ेगा। मदर और फादर का नेम चेंज नहीं हो सकता क्योंकि उनके खुद के डॉक्यूमेंट्स में वही नेम है, बट मेरे सभी डॉक्यूमेंट्स में नेम थोड़ा अलग है, तो क्या करें सर? मैंने फॉर्म में फ़ीस में कोई छूट नहीं ली थी, तो क्या इनकम सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा? आपको इनकम सर्टिफिकेट बनाने की ज़रूरत नहीं है। और नाम में जो मिस्टेक थोड़ा बहुत है, थोड़ा बहुत मिस्टेक है, स्पेलिंग वगैरह में मिस्टेक है, स्पेस में मिस्टेक है, तब तो एफिडेविट से काम चलेगा। यदि नाम ही पूरा अलग है तो दूसरी बात है। <clears throat> क्या शपथ पत्र अपलोड करना होगा, ये पूछा गया है। पुराने जाति प्रमाण पत्र नहीं है तो क्या करें? यदि आपका पुराना है तो ई डब्ल्यू एस की वैलिडिटी जो आपको पता है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होती है और ओ बी सी की तीन साल तक की होती है। तो इस हिसाब से आप देख लें, आप जिस कैटेगरी में आते हैं उस हिसाब से आप पुराना वाला लगा लें। फिर अगला प्रश्न है, सचिन पायलट नाम से आईडी है, वाह इनके फ़ैन है कोई। सर डीओ ऑफिस से अभी मेरी एनओसी अप्रूव नहीं हुई है, क्या करूं? आप डीओ डीओ ऑफिस एलिमेंट्री में संपर्क करें और वहाँ पर जो संस्थापन में बैठते हैं बाबूजी, आप उनसे बात करें, डीओ सर से बात करें, आपको जल्दी मिल जाएगी एनओसी। अगला प्रश्न है, सर मेरा E W S certificate husband के नाम से बना हुआ है, अब इस परिपत्र में फादर के नाम का मांग रहे हैं तो कैसे सॉल्यूशन होगा, प्लीज़ बताएं। ये तहसील में हस्बैंड के नाम से बना रहे हैं, लेकिन आरपीएससी है वो गवर्नमेंट जॉब में वो फादर के नाम से मांग रहे हैं, इसलिए अभी ये बड़ा संशय का विषय है कि इसे माना जाएगा या नहीं। लेकिन अभी यदि आपकी डीवी होती है तो आप इसको अपलोड कर लीजिए। अगला प्रश्न है, सर जी ढाई लाख से कम इनकम दिखा दी है, अब कैसे बनेगा इनकम सर्टिफिकेट? तो अब आप इनकम सर्टिफिकेट में ढाई लाख से कम इनकम लिख के और बनवा लीजिए। अगला प्रश्न है, dear sir RPSC second grade की आंसर की कब आएगी? सेकंड ग्रेड की आंसर की ये आरपीएससी पर डिपेंड करता है। और पहली बात, दूसरी बात, आरपीएससी के माध्यम से ही आंसर की आनी है और जो बीच में कार्य रुकने का जो कारण है वो सर्वविदित है। सेकंड ग्रेड से संबंधित जो बीच में व्यवधान हुआ या कहें कि जो पेपर लीक मामले में पकड़े गए, इस कारण से सेकंड ग्रेड को एक तरह से ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। यही वजह है कि इसकी आंसर की नहीं आ रही है और प्रोविजनल लिस्ट भी नहीं आ रही है रिजल्ट की, और न ही न ही फाइनल रिजल्ट की तरफ आगे बढ़ रही है प्रक्रिया। प्रक्रिया फिलहाल स्टॉप में है। अगला प्रश्न है, सर जिन्होंने ढाई लाख से कम इनकम भरी थी और इनकम ज़्यादा है तो पोस्टल ऑर्डर आरपीएससी के ऑफिस में जमा करवाना पड़ेगा या फिर स्पीड पोस्ट करवा सकते हैं? आरपीएससी ऑफिस में आप जमा करवाएंगे तो बेहतर रहेगा स्पीड पोस्ट करवाने की तुलना में। अगला प्रश्न है, सर विस्तृत आवेदन पत्र के साथ दहेज अविवाहित प्रमाण पत्र, शौचालय संतान संबंधी प्रमाण पत्र भी लगाने हैं, सर मदद करें। इन शपथ पत्रों के बारे में, जैसे दहेज का है, अविवाहित होने का प्रमाण पत्र है, या फिर शौचालय संतान संबंधी प्रमाण पत्र है, ये संतान संबंधी प्रमाण पत्र तो फिर भी आरपीसी वाले पिछली बार मांग रहे थे, लेकिन दूसरे जो प्रमाण पत्र हैं जैसे अविवाहित का प्रमाण पत्र वो भी वो लिख के दे रहे थे। यदि आपको लगता है कि मुझे, हालांकि आपको देने तो बाद में भी पड़ेंगे, तो आप पहले से तैयार रखें और उसकी कॉपी आपको अटैच करनी है। अभी अभी मूल डॉक्यूमेंट्स तो आपको देने नहीं है, आपको उसकी कॉपी अटैच करनी है और आप उसको बना करके को जो स्कैन करके अपलोड कर लें अदर्स डॉक्यूमेंट्स में। और नहीं है तो भी कोई मोटा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आपकी जो कहें कि आप की जो नियुक्ति है वो इस वजह से या फिर आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो इस वजह से नहीं रुक सकता। अगला प्रश्न है मनीष सांखला का, और ये लिखते हैं कि सर फॉर्म भरते समय तहसील जिस तहसील में आते थे वो ही लगाई, लेकिन अब तहसील न्यू तहसील बन गई है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगला प्रश्न है मेरा कास्ट सर्टिफिकेट 2018 का है सर, क्या करूं? लगा लीजिए आप 2018 का और एक एफिडेविट लगा लीजिए। अगला प्रश्न है सर मेरा ओबीसी तीन साल से ज़्यादा पुराना कास्ट सर्टिफिकेट है, रीट मेंस में मेरा हो गया है, डीवी में कोई प्रॉब्लम हो सकती है क्या? सबसे पहली बात तो रीट मेंस में आपका हो गया तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपको बहुत बहुत बधाई। और दूसरी बात है कि आपका जो ओबीसी का सर्टिफिकेट है वो तीन साल पुराना है, कोई बात नहीं, आप एफिडेविट लगा लीजिए। लास्ट फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी, उस डेट से उस डेट को यदि तीन साल पूरे हो जाते हैं तो भी कोई बात नहीं, और पूरे नहीं होते हैं तब भी आप एक एफिडेविट लगा लीजिए कि मैं उस फॉर्म भरते समय भी ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर में था। अगला जो प्रश्न है वो है सर मेरा जाति प्रमाण पत्र मेरी फ़ोटो वाला है, आय पिता की लगाई है, नया है पुराना सत्रह का है सर, कौन सा लगेगा सर? <clears throat> आपका फॉर्म भरने से पहले का जो या फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले का जो आपका सर्टिफिकेट था वो आपको अपलोड करना है। यदि वो नहीं है तो आप उससे पुराना सत्रह वाला साथ में एफिडेविट और नया वाला भी अपलोड कर लें। अगला प्रश्न है सर मेरा जाति प्रमाण पत्र दो हज़ार सत्रह अठारह का है, मैंने न्यू बनाया है, मेरे फ़ोटो वाला है, मेरे नाम से ही पुराना या न्यू लगाऊं सर? ये वही सेम है, इन्हीं का उत्तर जो दे दिया है मैंने। सर जी कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी चाहिए क्या और इसको कहाँ से बनवाना पड़ेगा? चरित्र प्रमाण पत्र अभी फ़िलहाल नहीं चाहिए, और यदि आप लगाना चाहें तो अदर्स डॉक्यूमेंट्स में है वो लगा सकते हैं। अब बनने का दो कारण, दो माध्यम में बनने के, एक तो आपने जहाँ पर अंतिम शिक्षा रेगुलर प्राप्त की वहाँ से बनेगा, और आप दूसरे जो सर्टिफिकेट हैं चरित्र प्रमाण पत्र वो किसी भी गजेटेड से बना सकते हैं। अगला प्रश्न है सर जी इस बार तीन चरित्र प्रमाण पत्र और शपथ पत्र बनवाने हैं या नहीं? नोटिफिकेशन तो नोटिफिकेशन तो मेंशन नहीं है सर।
And thank you for information, धन्यवाद आपका भी। और आपको जो ये सीसी है वो और शपथ पत्र हैं ये अभी कुछ नहीं बनवाने हैं, यदि आपने बनवा लिए तो आप अपलोड कर दें। और फिर भी यदि बाद में यदि कोई कॉलम ऐसा आ जाता है तो फिर आपको जो उस समय आप बनवा के अपलोड कर लें। अगला सवाल है, सर फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर में पे लेवल ज्वाइन करने के कितने साल बाद चेंज होता है? इसके बारे में मैं ज़्यादा जानकारी नहीं रखता हूँ। और अगला प्रश्न है, आपके आंसरिंग परफॉर्मेंस बहुत बहुत शानदार, कुछ डाउट मेरे भी थे। माई सन निश्चय ब्लाइंडनेस है, सब्जेक्ट म्यूजिक वोकल है, ओबीसी कैटेगरी है, डाउट आपने क्लियर कर दिया सर, thanks, बहुत बहुत धन्यवाद। ये एडवोकेट बी आर सेन साहब है, आपके बच्चे का इस कैटेगरी में हो गया है और म्यूजिक में, तो बहुत ही आपको सबसे पहले बधाई और आपने फीडबैक दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगला सवाल है, मेरा ओबीसी जनवरी बाईस का है, ये लग जाएगा या नया बनाऊं? बिल्कुल आप लगा लीजिए, नया बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न है, सर मैं हनुमानगढ़ से हूँ और मेरी मैरिज भी हनुमानगढ़ में हुई है, कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे मूल निवास हस्बैंड के नाम बनाना होगा ससुराल में, मैरिज सर्टिफिकेट के अलावा मेरे कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है। मूल निवास आपका राजस्थान का होना चाहिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं। एनओसी की पूरी प्रोसेस एनओसी आप डिपार्टमेंट के माध्यम से नियुक्त अधिकारी से ले सकते हैं। अगला प्रश्न है, सर मेरा डाइवोर्स से सिलेक्शन हुआ है और मेरी मैरिज दिसंबर में ही, तो उसके बाद में कोई प्रॉब्लम तो नहीं? पहले दो ईयर का बाउंडेशन था कि मैरिज नहीं कर सकते और फिर कैटेगरी चेंज करवानी है क्या? मेरे हिसाब से अभी कोई बाउंडेशन ऐसी नहीं है और आपने फॉर्म भरने के बाद में ये किया है तो मैरिज की है तो कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आप जो इसके दिशा निर्देश फॉर्म जो विज्ञप्ति थी उसे आप अवश्य पढ़ लें। अगला है, thank you sir, आपका जितना शुक्रिया अदा करूँ कम है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, आपने फीडबैक दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर अगला है, अगर स्टडीज़ में गैप सर्टिफिकेट लगा हो तो उसे भी अपलोड करते हैं या नहीं? यदि आपके बीच गैप है, मुझे मेरे हिसाब से कोई अपलोड करने की दिक्कत नहीं, सर्टिफिकेट है तो आप अपलोड कर भी दें तो कोई दिक्कत नहीं। फिर सर मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट जनवरी बाईस का बनाया हुआ है, आप उसे अपलोड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। नया बनाया नहीं बनाया उसकी कोई आवश्यकता नहीं। सर थर्ड ग्रेड टीचर को भी आय प्रमाण पत्र लगाना है पड़ेगा क्या? यदि उसने ढाई लाख से कम आय बता करके और फीस में छूट लिए तो लगाना पड़ेगा। <coughs> ये इनका सॉल्यूशन हो गया है। और अंत में आय कब का होना चाहिए? आय जिस समय आपने फॉर्म भरा था उस समय का है तब भी बढ़िया है, और आप अभी भी अभी का भी बना ले तो भी कोई दिक्कत नहीं। ये थे आज के प्रश्नों के आप आप आपके जो कमेंट्स थे आज उनके उत्तर देने का मैंने प्रयास किया। उम्मीद है आपके जो समस्याओं का समाधान हुआ होगा। और अंत में आपसे एक गुजारिश रहेगी कि यदि आपके मन में भी यदि कोई प्रश्न उठ रहा है तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उनका यथासंभव जवाब देने का प्रयास करूंगा। और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।